Hello friends, welcome to soft touch knitting channel. Friends, आज मैं ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन लेके आई हूँ। दो फंदों का डिज़ाइन है ये और दो ही सिलाइयों में बनके कंप्लीट हो जाता है। आप इसे अपने किसी भी प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आप इसको देख सकते हैं, आगे की तरफ से ये डिज़ाइन आपको ऐसा दिखेगा और पीछे की तरफ से ये डिज़ाइन आपको ऐसा दिखेगा। फ्रेंड्स, आप इसे ladies cardigan, बच्चों के sweater, stole, scarf आदि में यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जब भी आप ये डिज़ाइन बनाएं, आपने टू के मल्टीपल फंदे इसमें डालने हैं। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन कैसे डलता है, इसको डालना अब हम शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को आप बॉर्डर के बाद भी शुरू कर सकते हैं या सीधा फंदे डाल के भी शुरू कर सकते हैं। फंदे डालने के बाद एक रो सीधी डालनी है, उसके बाद ये डिज़ाइन जो है ये उल्टी रो से शुरू होगा। तो क्या करेंगे, सबसे पहले पहला फंदा सिलने के लिए है ये, ये ऐसे आएगा। उसके बाद धागे को ऐसे आगे करेंगे और दो फंदे हमारे सीधे आएंगे। दो फंदों का डिज़ाइन बताया मैंने आपको, एक और ये दो, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ किया ऐसे, फिर से आगे, फिर से दो फंदे सीधे, एक और ये दो। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं जब हम धागा आगे अपनी तरफ कर रहे हैं, ऐसे अपनी तरफ कर रहे हैं और फिर ये दो फंदे सीधे ले रहे हैं, एक और ये दो, तो एक फंदा फ्रेंड्स यहाँ पे अपने आप ही बढ़ जा रहा है। दिख रहा होगा आपको, ये फंदा जो है ये, ये वाला अपने आप ही बढ़ जा रहा है। फिर से धागा हम अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे सीधे लेंगे, एक दो। फ्रेंड्स, ये उल्टी रो है, ये डिज़ाइन जो है हमारा ये उल्टी रो से ही शुरू होगा। फिर से हम धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, धागा फिर से अपनी तरफ, दो फंदे सीधे, एक और ये दो, फिर से धागा अपनी तरफ और लास्ट वाला भी सीधा। डिज़ाइन की हमारी फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है। अब सेकंड रो, सेकंड रो में क्या करेंगे, ये तो ऐसे ही आएगा उल्टा। उसके बाद धागे को हम ऐसे आगे करेंगे, ये जो बड़ा हुआ फंदा है ये वाला, इसको हम ऐसे ही उतार लेंगे, ऐसे उतार लिया। उसके बाद धागा अपनी तरफ किया और एक दो, दो फंदे जो उल्टी तरफ से हमने सीधे लिए थे, सीधी तरफ से ये उल्टे आएंगे, एक और ये दो।
उसके बाद फिर से धागे को ऐसे आगे करेंगे और ये जो फंदा है, ये फंदा जिसको हमने बिना बुने लिया है, इस फंदे को हम ये जो बुन के दो फंदे लिए उल्टे इनके ऊपर से ऐसे निकालेंगे और इसको ऐसे छोड़ देंगे, ऐसे। आगे ये जाली जैसा फंदा आपको अपने आप दिख जाएगा, दिख रहा होगा, इसको हम ऐसे बिना बुने उतारेंगे, धागे को हम ऐसे अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे अब हमारे उल्टे आएंगे, एक और ये दो, ऐसे धागा हम फिर से आगे करेंगे और ये जो बिना बुने फंदा लिया है ये वाला, इसको हम उठाएंगे और आगे वाले दो फंदों के ऊपर से ऐसे निकालेंगे ऐसे और इसको ऐसे छोड़ देंगे। फिर से आगे वाले फंदे को, जो जाली वाला फंदा दिखेगा आपको, उसको हम बिना बुने ऐसे उतारेंगे, धागे को फिर से अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे फिर से उल्टे आएंगे, एक दो, धागा आगे करेंगे और ये जो बिना बुने फंदा लिया इसको उठाएंगे और इन दो बुने हुए उल्टे फंदों के ऊपर से निकालेंगे और इनको ऐसे छोड़ देंगे। फिर से बिना बुने धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, धागा आगे किया, बिना बुने वाले फंदे को हम ऐसे उठाएंगे, दो फंदों के ऊपर से निकालेंगे और ऐसे छोड़ देंगे। फिर से उसी को रिपीट करेंगे, ये बिना बुने आएगा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, धागा आगे किया, बिना बुने वाले को उठाया और जो दो उल्टे बुने उनके ऊपर से ऐसे निकालेंगे ऐसे और इसको ऐसे छोड़ देंगे। आगे फिर से बिना बुने, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे बुने, एक दो, धागा आगे किया और जो फंदा बिना बुने लिया है उसको उठाएंगे और बुने हुए उल्टे दो फंदे के ऊपर से निकालते हुए ऐसे उसको छोड़ देंगे। लास्ट वाला फंदा सीधा। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं डिज़ाइन की मेरी दो रो जो है वो कंप्लीट हो गई हैं। अब हमारी तीसरी रो आएगी। तीसरी रो हमारी वैसी ही आएगी जैसे हमारी फर्स्ट रो आई थी, ये तो ऐसे आएगा। फिर से हम धागा आगे करेंगे, दो फंदे हमारे सीधे आएंगे, पहले एक दो, धागा अपनी तरफ किया, फिर से दो फंदे सीधे ऐसे। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं एक फंदा जब हम ऐसे सीधा ले रहे हैं तो ये वाला जो फंदा है ये अपने आप बढ़ जा रहा है ऐसे। फिर से सीधा फंदा, फिर से धागा अपनी तरफ, दो फंदे सीधे। ऐसे ही फ्रेंड्स आपने ये पूरी रो कंप्लीट करनी है जैसे हमने फर्स्ट रो को कंप्लीट किया था।
आगे फ्रेंड्स हमारी फोर्थ रो आएगी। फोर्थ रो फ्रेंड्स हमारी वैसी ही आएगी जैसे हमारी सेकंड रो आई थी। तो क्या करेंगे, सबसे पहले ये उल्टा, फिर धागे को ऐसे आगे करेंगे, ऐसे। ये जो जाली जैसा आपको फंदा अपने आप दिख जाएगा, इसको हम बिना बुने उतारेंगे। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, धागा आगे किया, जो जाली जैसा फंदा है उसको उठाएंगे और दो फंदों के ऊपर से ऐसे निकालेंगे और इनको ऐसे छोड़ देंगे। फिर से बिना बुने लेंगे इसको ऐसे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, धागा आगे किया और ये जो बिना बुने फंदा लिए इसको उठाएंगे और दो फंदों के ऊपर से निकालेंगे ऐसे और ऐसे और इसको ऐसे छोड़ देंगे। आगे फ्रेंड्स उसी को रिपीट करेंगे, ये बिना बुने आएगा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, धागा आगे किया, जो बिना बुने लिए उसको उठाएंगे और दो फंदों के ऊपर से निकालते हुए इसको छोड़ देंगे। देख सकते हैं फ्रेंड्स। आगे फ्रेंड्स आपने पूरी रो ऐसे ही कंप्लीट करनी है जैसे हमने सेकंड रो को कंप्लीट किया था। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं चार रो डालने के बाद हमारे पास ऐसा पैटर्न जो है वो बनके तैयार है। फ्रेंड्स आगे आपने इन्हीं दो रो को बार-बार रिपीट करते जाना है और आपके सामने ऐसा सुंदर सा पैटर्न जो है वो बनके तैयार हो जाएगा। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कितना प्यारा पैटर्न है आगे की तरफ से। और ये पीछे की तरफ से, दोनों तरफ से ये पैटर्न फ्रेंड्स बहुत ही प्यारा है, पीछे की तरफ से और ये आगे की तरफ से। फ्रेंड्स आपको मेरा ये डिज़ाइन कैसा लगा, इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें इसी तरह के सुंदर सुंदर डिज़ाइन देखने के लिए। Thank you.